Transparency students के बीच में जरूर रहे क्योंकि जातर students हमें comment करते हैं कि मैंने इस university में admission ले जब लिया admission तो university यही हमसे वादे किये बट आज university के पास ना तो अच्छा campus है ना अच्छी faculties है ऐसी बहुत सारी complaints आती हैं अलगातार students की हमारे पास distance का approval तभी आएगा जब university के पास NAC accreditation होगा A plus होगा दोस्तो पहले जो हमने वीडियो बनाई थी चंडीगर युनिवस्टी के बारे में आपको बताया था युनिवस्टी के पास क्या क्या कुछ approvals हैं युनिवस्टी के पास UGC पर आप युनिवस्टी को कैसे चेक कर पाएं पर लगातार हमारे पास जो आपके कमेंट्स आए है कि हम एक वीडियो बनाए कि डिस्टिंस में युनिवस्टी के पास कौन-कौन से कोर्से चलते हैं और साथ ही उस डिस्टिंस के recognition को डिस्टिंस के approval को डैप पर कैसे चेक कर पाएंगे उसी पर आज हम ये वीडियो लेकर आए हैं और आज मैं बता हूँ आपने इस वीडियो में डिस्टेंस के कोर्सिस के अबारे में चंडिगड युनिवस्टी जो की लुधियाना हाइवे पर युनिवस्टी स्थित है ज्यादा कुछ जानने के लिए दोस्तों बने रही है हमारे इस वीडियो के साथ अगर आपकी क्वेरी है कुछ आप जानना चाते है किसी भी उनिवस्टी किसी भी कोर्स के बारे में कि कौन सी उनिवस्टी ओनलें एजुकेशन लेती है या फिर किन ली पर circum村 का सवाल करें हम आपके उसका रिप्लाइश जरूर करेंगे आपके दिल में कोई सवाल है आपको उसका जवाब हमारे इस चैनल पर आपको जरूर मिलेगा जिसका नाम है Distance and Online Education in India हमेशा से हमारी कोशिश यही रहती है कि जो हंदुस्तान में जो education system है जो colleges सलते हैं, courses बनाए हैं, जो courses बने हुए हैं साथ में जो universities है, transparency students के बीच में जरूर रहे क्योंकि जातर students हमें comment करते हैं कि मैंने इस university में admission ले, जब लिया admission तो university यही हमसे वादे किये बट आज university के पास ना तो अच्छा campus है, ना अच्छी faculties है ऐसी बहुत सारी complaints साती हैं अलगातार students की हमारे पास हम कोशिश करते हैं आप तक पुरी information पहुचाने की दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि हमारे देश में total आज की date में 1026 total universities हैं, जिसमें से लगभग 403 private universities हैं private universities बहुत ज़्यादा हैं हमारे हिंदुस्तान में ताकि जो education field में जो competitions हैं वहाँ आप अपने आपको prove कर सकें universities बहुत सारी हैं, universities के पास approvals बहुत सारे होते हैं distance का approval तभी आएगा जब university के पास NEC accreditation होगा A plus होगा अभी जितने ही भी हिंदुस्तान में university चल रही हैं फिलहाल टोटल 24 के आज़ पास ही universities के पास NEC A plus accreditation है बाकी universities के पास नहीं है, इसलिए उनके पास distance का approval भी नहीं है distance के approval के लिए NEC accreditation का होना अनिवारे होता है और NEC accreditation ऐसे ही मिल नहीं जाता, बहुत कुछ गुडवताय होती है जब उसकी inspection की जाती है, बहुत कुछ चेक किया जाता है चंडिगड़ university की दो website मैंने आपको पहले भी बताई थी, दो website है एक तो है cucet.cuchd.in ये तो है regular courses के लिए, जो आप UGPG courses regular करते हैं उन सब के लिए आप यहाँ पर जागो, detail आपको सब मिल जाएगी बट distance के सभी courses की details check करने के लिए, आपको जाना होगा चंडिगड़ university की दूसरी website पर, जो की university की website है cuidol.in इस university की website पर आप जाओगे, distance की जो website है, यहाँ पर आपको distance के सारे courses देखने को मिल जाएगे पहले मैं बताता हूँ, जो university website पर mention किये हुए courses उनके बारे में आप जाने है, total no courses है, बट आप, जब deb के approval पर जाते हो, वहाँ चेक करते हो, तो वहाँ 10 courses लिखे हैं, जो की 20 से 21 में, जिनी students ने admission लिये है, आपको कई ऐसा course नहों हो, जिसमें आपने admission ले लिया, और university के पास वो course ही नहीं है, course कौन-कौन से हैं, सबसे पहले Bachelor of Business Administration, BBA, university करवाती है, जो university की website स्था है, अभी मैं उसकी बात कर रहाँ, Master of Business Administration, MBA करवाती है, Bachelor of Computer Application, BCA, university करवाती है, साथ में Master of Computer Application University M.C.A. करवाती है साथ में ही कोर्ष चलता है University कबास Bachelor of Commerce मतलब University B.Com करवाती है Master of Commerce M.Com करवाती है Bachelor of Arts B.A. University करवाती है Master of Arts and Master of Arts Psychology ये तो है University ने जो अपनी website पर courses डाले है total no courses और अब हम बात कर लेते हैं जो Deb की website पर जाकर आपको मिलेगा पर आप जाएंगे तो 20-21 की लिस्ट को देखेंगे वहाँ आपको सब डेटेल्स मिल जाएगी चंडिगड में उनिवस्टी है चंडिगड उनिवस्टी चंडिगड प्राइवेट उनिवस्टी ये लिखा है वहाँ पर जिसमें आगे लिखा है 2020-2021 academic session beginning July जुलाई 2020 में जो admissions हुए एंड जैन्वरी 2021 ओनली इसके जो approvals है जो approved courses है total 10 उनमें कौन-कौन से total 10 courses है उसके बारे में भी आप जान लीजिए Bachelor of Arts है Bachelor of Business Administration है Bachelor of Commerce है Bachelor of Computer Application है Bachelor of Science है जिसमें Travel and Tourism आता है Management course जो बनता है Master of Arts यहीं जो मैंने भी आपको बताया है Bachelor of Science Travel and Tourism Management यह अब हट गया है शाय से कि पहले जो मैंने आपको 9 course बताए उसमें एक course नहीं आया था Master of Arts English है उनिवस्टी के पास इसमें आप admission ले सकते हैं Master of Arts में है Psychology उसमें admission ले सकते हैं Master of Business Administration Master of Commerce Master of Computer Application यह टोटल 10 courses हैं युनिवस्टी के पास चो डिस्टिंस में युनिवस्टी को 2020 में जुलाई के लिए और 2021 जन्वरी इंटेक के लिए जो अप्रूवल था युनिवस्टी admission ले सकती थी काफी सारे students की हमेशा query होती है सरी इस course में admission ले या ना ले उसके लिए आप approval चेक किया कीजिए approval युनिवस्टी के पास है तो आपको घबराने को ज़रूवत नहीं और approval नहीं है तो घबराने के ज़रूवत बिल्कुल है कोई भी किसी तरह query है कुछ भी सवाल आप पूछना चाते हैं comment box में comment करें किस युनिवस्टी को हम visit करें किस युनिवस्टी पर upcoming video लेकर आए या फिर इस युनिवस्टी के बारे में चंडिगर युनिवस्टी के बारे में private जो युनिवस्टी है इसके बारे में आप क्या जानना चाते हैं comment करें हमें आपके comments का इंतिजार रहेगा कोशिश करेंगे बहतर से बहतर transparency लाने की universities और आपके बीच में और university के जैसी हमें prospectus receive होता है इस university का prospectus के साथ भी हमें एक video बनाएंगे, कोशिश करेंगे आपके सबी सवालों के जवाब दिने की दोस्तों अच्छा लगाँ आज का वीडियो हमारी वीडियो को ज़ादे ज़ादा अपने दोस्तों परिजिन परिवार में शेयर करें ताकि वो भी अपने आपको हर तरह की जो एजुकेशनल लेटिड अपडेट साथे हैं उनके लिए अपडेट रख सकें और हमारे चैनल को सबस्क्राइब दोना बिल्कुल ना बोले साथ में लगा बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि इसी तरह की एजुकेशनल वीडियो हम आप तक पोचा सकें सबसे पहले बहुत बश्चुकेशनल वाद हमारे इस वीडियो को साथ बने रहने के लिए